नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ छवी वारूत के धेर पर बैठे मांगलिया अस्थित रामिश्वर धाम कॉलोनी जहां पर बड़े बड़े पैट्रोल डीजल के टैंकर होते हैं खड़े वही आई दिन यहां दुर्घटना की अबनाब बनी रहती है मध्यप्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में मांगलिया अस्थित रामिश्वर धाम कॉलोनी में पैट्रोल डीजल के टैंकर हमेशा कॉलोनी में खड़े किये जाते हैं वही इस्थानिये लोगों का कहना है कि यहां पर पूर्व में भी पैद वापस लो लेकिन बेकसूर लोगों की जान पर बनी यह टैंकर वाली कॉलोनी कहलाने लगी बता दें कि जो टैंकर यहां खड़े होते हैं उसमें से पैट्रोल और डीजल चोरी किया जाता है जिसका वीडियो भी कॉलोनी वालों ने मीडिया के समक्ष दिया कहा कि यह चुनाव सर पर हैं और पार्टी के ही लोग बदनामी करने पर लगे हुए हैं जिससे रहवासी बहुत नाराज नसर आये हैं उन्होंने पूर्व में भी चक्का जाम किया था शिकायत की थी लेकिन अभी तक प्रश्यास ने करवाई नहीं की गई लोगों का ये भी कहना है कि टैंकर यहां से हटाये जाएं नहीं तो किसी दिन बहुत बुर्या तरहे से ब्लास्ट होगा और इसमें जान भी जा सकती है ऐसी संभावना लगातार हमारे चेत्र में बनी रहती है कौन मंत्री जी और क्या नाम है इनका महेश मंत्री रामिस्वर मंत्री है कपड़े की दुखान है इनकी पेले भी इनका डिजल पिट्टोर का दंदा वह वा दो जार आटनों में टेंक हाईवे सिटी जो बनी हुए यह वी रोड के हुआ पे हुआ था यह पुराना भी प्रेंकर यह सब बंद होना ची और आम आदमे को सुगिदा मिले आपका परेशे अनिल शर्मा यह कोई बढ़ी दूर बतना होता है यह बच्ते भी खेलते हैं तो महला जो कोई रटना घड़ जाए जिए जिसे महला की असमत पर आज आ जाए जाए जिब्मेदार कोन है दू पर आपके बच्चों का और आप भी जानता कि सारे जो भी इसकुल टाइमिंग है वो सुबहे नो से दस के बीटका रहता है और उसी समय के निकलना भी होता है तो माना की एक्स्क्रियेंस जो होल्डर रहते हैं उन्हीं को गवर्मेंट लाइसेंस देती है पर गटना कभी भ जो भी कोई गटना होती है ओक्सी से कव भी चुक हो सकती है में इस समय जो टेंकर्कर का निकलना होता वह व पर लब यह रहवासी हिलाके में टेंकर की अनुमती और वो भी भरेवे टेंकरों की अनुमती तो बिल्कुल नहीं होना चीए खाली भी नहीं आना चीए या किसी कंडिशन से आते हैं तो इन पर बेन लगना चाहिए तर पुलीस प्रसरशन चुकि मैं तो रेंटेड हूं और म से लगा कि जो भी 150-160 घर है परिशानी सभी को है पर हर कोई आगे भी नहीं आना चाहता है किसी के खिलाब बोलना भी नहीं चाहता है रीजन आप सभी जानते हो कि क्या है क्योंकि हमारी पकड़ और पोच्छनी है कि हम बयान देने के बाद में हो सकता है कल से हमारा ही कुछ मेरा यह मानना है कि हम यह चाहते है कि यदि कोई चीज के लिए लोट है तो उसका पुंतर है जो पालन किया जाना चाहिए अनुशाशन के हिसाब से गवर्मेंट लोग के हिसाब से वो सारी चीजे होना चाहिए यदि commercial lot होता है तो हम खुदी जो है residential plot यहां पर खरीदते नहीं और रहते नहीं इसलिए हमारा यह मानना है कि जिस residential जो भी चीजे है वहाँ यहां तो ठीक है मतलब किसी भी एरिये में इस तरीके की activity नहीं होना चाहिए आपका परीचे मेरा नाम पवन पटेल है मैं 280 भी रामेश्वर धाम में रहता हूं और यह समस्या यहीं कि time news दीखिए अब आपके mobile और smart tv पर live play store से डाउन्लोड करें time smart tv app